हलो और यूट्यूब चैनल टेक्निकल असपर्ट हैकर्स पे स्वागत है आप सभी का और फैंस अभी हमारी जो लास्ट क्लास थी वो रिलेटर थी बैनर ग्राविंग से और जो लोग यह वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं वो इससे अच्छी तरह समझने के लिए पुरान सेशन की जिसमें हम जानेंगे बैनर ग्राविंग की कुछ एडवांस प्रॉपर्टीज के बारे में तो फैंट्स लास्ट टाइम मैंने आपको पहले ही एक्सप्लेइन कर दिया है अक्टिव और पैसी बैनर ग्राविंग क्या होती है और कैसे हम इन्फॉर्मिशन को एक जो सॉफ्ट्वेर है बहुत सारे जो हैकर्स हैं इस सॉफ्ट्वेर का इस्तिमाल करते हैं काफी हद तक एडवांस इंफॉर्मिशन निकलवाने के लिए किसी भी वेबसाइट की सर्वर से कनेक्ट होने के लिए भी इस तरह की चीजों का इस्तिमाल किया जाता है बिट Before the class, मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि इस तरह की चीजों का या ये जो भी वीडियो हैं, उनका गलत तरह से इस्तिमाल ना करें, अगर आप करते हैं तो उसके लिए आप खुद responsible रहेंगे, तो friends, चलिए सबसे पहले start करते हैं, आज मैं आपको बताने वाला हूँ, netcat softwares के बारे में और वो कैसे काम करता है, तो सबसे पहले same, मैं आपको download और install करना बताऊंगा, क्योंकि friends, ये जो software ये थोड़ा अलग तरीके से install होता है, ताकि आपको problems ना हो, तो इसलिए मैं आपको step by step बताता हूँ, कि इसे install कैसे करेंगे, और फिर इससे work कैसे किया जाएगा, तो चलिए friends, सबसे पहले install करने के लिए आपको start करना होगा, same, Google, क्योंकि वहीं से हमें सारे software install करने है, तो मैंने इसे start कर दिया है, और start करने के बाद आपको यहाँ लिखना है, netcat 1.11, यह latest version है, netcat software का, और आप इसे download कर सकते हो, windows के लिए, या फिर netcat download for windows जैसे ही आप लिखेंगे, यहाँ आप देख सकते है, netcat 1.11, और आप इस पे click कीजिए, क्लिक करने के बाद आसानी से यह download हो जाएगा, देखें, direct जो है, सीधा-सीधा वो open हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, वो 32 और 64 दोनो बिट्स में available है, अगर मैं 1.2 वर्जन की बात करूँ, तो इसके अंदर कुछ extra features है, वो थोड़ा latest है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, for example, to talk to exchange SMTP, friends SMTP जो होता है, simple messaging transfer protocol होता है, जिसके जरीए कोई भी message एक computer से दूसरे computer में जाता है, तो जो यह हमारा protocol है, इससे भी connection आप बना सकते हैं, तो इसके बारे में और भी बहुत सारी extra चीज़े हैं, लेकिन मैं इतना explain करूंगा, तो फिर आप जो main topic है उससे हट जाएंगे, तो फिलहाल हम बात कर रहे थे netcat की, तो आप इस पे किलिए कीजिए यह install हो जाएगा, तो फैंट्स मैंने पहले से install कर रखा है वैसे तो और आसानी से ज्यादा बड़ा software नहीं होता है, बहुत आसान सा, मतलब बहुत छोटा सा software है, I mean to say, मतलब KB में ही आता है, MBB नहीं होगा, तो इसे आप install कर लीजिए computer पे, इंस्टॉल करने का जो process है मैं आपको बताता हूँ, यह जो file download होगी, यह zip file होगी, तो मैंने desktop पे install की हुई है, zip file, तो सबसे पहले desktop पे हम जाते हैं, तो fans I am going to desktop, और यहां हम देख सकते हैं, कि अगर ध्यान से देखा जाए, तो net at windows यहां पे already जो software है, तो desktop पे जाने के बाद आपको extract करना है, extract here आप कर सकते हैं, extract करने के बाद इस तरह का एक folder आ जाएगा, आप यहां पे देख सकते हैं कि यह जो folder है, इसमें कहीं भी आपको setup वाली है, इस तरह कि कोई file नजर नहीं आ रही है, तो अब हम इसे install कैसे करेंगे, तो fans install करने के लिए आप यहां देखी सारी जो इस software के बारे में जानकारी है, आप यहां पढ़ सकते हैं, और readme के अंदर काफी सारी information होती है, इस software से जुड़ी होई और आपको सारी information आसानी से मिल जाएगी, ज्यादा बड़ी भी नहीं है कि आप उसे पढ़ना चकें, तो आप इसे कर सकते हैं, और अगर मैं सही मायने में कहूं, तो fans इसका जो इस्तिमाल है, mostly hackers करते हैं, क्यूं और messaging कर पाते हैं, या फिर capture कर पाते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, जो कि illegal है, without permission ऐसा करना illegal है, तो fans अब install करने की बात चल रही थी, तो चलिए install करने के लिए हमें जाना होगा CMD में, तो CMD मैंने start कर लिया है, fans यहाँ पे mainly, जिन लोगों को DOS नहीं आता है, अगर मै बहुत सारे जो software हैं, वो DOS based होते हैं, और DOS से ही operate होते हैं, तो आप उसे सीख लीजिए, तो fans सबसे पहले हमें यह जो folder है, इसके path पे जाना होगा, जैसा कि आप जानते हैं, यह desktop पे है, और desktop पे है, तो सीधा सीधा अभी यहाँ पे हम अगर बात करें, तो यह हमें location users, users के अंदर, जो quality plus नाम का user आपने बनाया हुआ है, वहाँ पे हैं, तो हमें जाना है desktop पे, तो मैं सीधा desktop पे जाने के लिए मैंने cd प्रेस किया, और यहाँ पे लिख दिया desktop, तो fans आप देख सकते हैं, कि हम desktop के अंदर आ चुके हैं, तो desktop पे एक file है, netcat नाम से, तो हमें उस folder के अंदर जाना है, तो fans अगर आप इसे ध्यान से देखें, तो folder का जो name है, netcat 1.11 है, तो इस folder के अंदर जाने के लिए, आपको प्रेस करना होगा, same, cd space, netcat, और उसका जो पूरा नाम है, minus 1.11, आप समझ गए होंगे कि मैंने यह क्यों लिखा, क्योंकि मैं इस folder के अं और अब हमें वो software start करना है, जो netcat वाला software है, तो fans आपको कुछ नहीं लिखना है, आपको लिखना है netcat.exe and enter, sorry friends थोड़ी सी mistake हो गई, हमें लिखना है nc.exe क्योंकि वो shortcut में है वहाँ पे, वो netcat name से नहीं है, nc के नाम से है, और exe मतलब executable file है, तो fans आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो software है, अब देखिया, आप cmd line, तो netcat की जो property है, वो यहाँ पे install हो चुकी है, और आप उसमें काम कर सकते हैं, fans बहुत सारे videos है, banner grabbing से related, hacking से related, hacking tutorial से related, लेकिन mostly of जो आपको दिक्कत आती है, कि कोई भी software, वो काम कैसे कर रहा है, वो लोग mainly क्या होता है, कि उ कहां से और कैसे कैसे step by step work करते हैं, ऐसा बहुत कम softwares में दिखाया जाता है, तो fans आप समझ गए होंगे कि इस चीज को कैसे apply करें, अगर मैं आपको video दिखाता और directly कोई भी command apply करता, तो सायद वो आपकी समझ में नहीं आता, मेरे PC में तो वो command काम करती, क्योंकि मैंने software डा जब आप चलाते तो वो command काम नहीं करती, इसलिए ज़्यादातर जो hacking की tutorials हैं, उनमें बहुत बार ऐसा देखा जाता है, कि आपने कोई command सीधे-सीधे apply की लेकिन वो काम नहीं करती, काम friends वो इसलिए नहीं कर रही है, क्योंकि वो जो है, मतलब उसके अंदर उसका software या property configure न तो चलिए friends, अब शुरुवात करते हैं, netcat के बारे में मैंने आपको बता दिया है, अब हम बात करेंगे advanced tricks के बारे में, जो हम करने जा रहे थे, वो मैंने वैसे ही enter किया है, तो मैं ऐसे cd slash से बंद कर देता हूँ, और अगर screen हमें clear करनी है, तो cls command होती है, screen clear हो जाएगी और friends cd slash का मतलब है कि जितने भी folder open है, उन्हें dos के अंदर close करना, तो यह अब close हो चुकी है, screen clear है, अब हम बात करेंगे, पहली advanced trick के बारे में, तो चलिए friends, शुरुवात करते हैं, so friends, hope so आपकी समझ में आ गया होगा, practically बताने से पहले, मैं आपको directly live करके तो नहीं दिखा सकता हूँ, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, वो illegal है, हाँ, practice अगर आप करना चाहते हैं, तो आप अपनी virtual machine पर practice कर सकते हैं, और जो commands होती है, netcat वाली, वो मैं आपको बता रहा हूँ, इसके इलावा telnet से भी कैसे हम server के बारे में पता लगाते हैं, तो वो मै दोनों चीज़े आपको notpad पर बता देता हूँ, आप उस तरह apply कर सकते हैं, फैंस सबसे पहले हम telnet के बारे में, चलो telnet नहीं, पहले मैं आपको nc की बारे में ही जो commands हैं, वो बता देता हूँ, वो install करने के बाद अब उसके अंदर आपको command चलानी है, ncv, और आप यहाँ पर कोई भी IP address लिख सकते हैं, जो भी computer का है, IP address और यह port number, फैंस जैसे ही आप यह लिखके enter करेंगे, तो आपको server से related जो information है, वो screen पर मिल जाएगी, यानि की cmd box के अंदर मिल जाएगी, उसके बाद है, अगर यह command, यह सबसे पहले जैसे ही आप करेंगे, यह connect होने की कोसि करेंगे, और अगर यह connect हो जाता है, तो आपको second command देनी है, head space slash, यह आपको याद रखना है, अगर आप exact command देंगे, तो ही वो काम करेंगा, http slash 1.1, तो http 1.1, friends, यह है hypertext transfer protocol, और http का यह latest version है, तो friends, अगर आप यह command देते हैं, तो इससे जो main information होगी, वो आपके सामने, आजाएगी, और काफी सारी information आप इस तरह की command से ले सकते हैं, तो friends, यह था पहला trick, जिसके जरी आप इस netcat command को use कर सकते हैं, banner grabbing के अंदर, एक और भी तरीका है, दूसरी command होती है, telnet, यह netcat से अलग है, telnet एक बहुत ही अलग चीज है, जिन लोगोंने networking सी के, उन्हें पता ह होगा telnet क्या होता है, तो बजाए ज्यादा बताने के, मैं आपको इस command के बारे में बता देता हूँ, अगर telnet के जरी आप banner grabbing करना चाहते हैं, तो आप कर सकते हैं, 192.168.1.101 और यहाँ आपको port number लिखना है, और उसके बाद आपको enterprise करना है, तो friends, ऐसा करने से, जो website है, व आपको यह जो command है, वो apply करनी है, और उसके बाद server से related जो भी information होगी, वो information आपको मिल जाएगी screen पे command के अंदर, तो friends, यह था advanced banner grabbing, जैसा कि मैं सभी को पहले ही बता चुका हूँ कि, अगर आप इस तरह की चीजों का गलत इस्तिमाल करते हैं, तो वो illegal है, without permission, friends, जरूरी नह address से आप दें, तो बिना IP address के भी आप apply कर सकते हैं, like आप इन commands को ऐसे भी apply कर सकते हैं, जो जादतर hackers करते हैं, live के लिए, किसी भी website का name दे कर, जिस पे उन्हें attack करना हो, तो for example, वो इस चीज को ऐसे भी apply कर सकते हैं, any website name, from any website name का मतलब है, यहाँ, किसी भी website का नाम देना है आपको port number देना है, आप इस चीज को ऐसे भी apply कर सकते हैं, like netcat के अंदर भी यह command आप ऐसे apply कर सकते हैं, same, जो भी अभी मैंने दिया था यहाँ पे, any website name.com और port number, तो fans, दोनों methods मैंने आपको बता दिये हैं, इन commands को apply करने के लिए, कि आप इन्हें कैसे apply कर सकते हैं, so please आप बिना permission के और गलत तरीके से इस तरह की commands का इस्तिमाल ना करें, बिना पूरी knowledge के, अगर बिना पूरी information के आप इस तरह की चीज़े करते हैं, तो आप फस सकते हैं, किसी भी गलत चकर में, दूसरा है, कि यह जो videos है, educational purpose के लिए हैं, इन सब के इलावा, अगर आप कर भी रहे हैं, अगर mostly मैंने देखा है, मैं मना घरू लेकिन आप एक बार तो try करके देखो गई हैं, लेकिन फिर भी friends अगर आप इस चीज़ को practice करना चाहा रहे हैं, तो नहीं सलहा दूँगा कि आप proxy का इस्तिमाल करें, या खुद की virtual lab या खुद के server setup करें, तो इस तरह की practical साप आ कैसे setup करते हैं, hope so friends ये चीज़े आपकी समझ में आ गई होंगी, तो मिलते हैं, इससे भी बहुत ही बहतरीन tutorial के साथ अपनी अगली class में, तब तक के लिए thank you, good bye